One plus bud Z नहीं यार, इसकी स्टार्टिंग कैसे करें? OnePlus bud Z OnePlus bud Z two OnePlus bud Z two is here. ये one plus ने जस्ट अभी लॉन्च किए थे, अभी हो गए होंगे लगभग 10-15 दिन, मैं लेट हो गया। मैंने ऑर्डर तभी कर दिए थे जब ये अमेजोन पे लाइव हुए थे सेल पे, तो बस टाइम लग गया। तुम्हें पता है ना, एकदम थोड़ा स्लो चलता हूँ मैं। और one plus की एक्सेसरीज रिव्यू करने का एक लौता रीजन ये है, ये काफी कम प्राइस में काफी प्रीमियम सी फील देते हैं। फिर चाहे इनकी एक्सेसरी हो, फोन के बारे में तो बात करनी नहीं चाहिए आज की डेट में। इसका डब्बा खोलता है फिर देखते हैं क्या बात है प्रीमियमनेस की। ये हमारा वन प्लस जेड टू का लाल सफेद सा बॉक्स जैसा हर बार मिलता है, मतलब हर one plus के प्रोडक्ट का मिलता है। खुलेगा कहाँ से? डब्बे की डिटेल हम तुम्हें पता कभी भी नहीं दिखाते, क्योंकि वीडियो फिर कैसे देखोगे, डब्बा देख लोगे तो फिर बचता ही क्या है वीडियो में। <laughs> गरीब के पेट पे लात मारोगे क्या? ये हमारा neckband निकल जाता है। Charge for ten minutes, enjoy for twenty hours, full fast charging sir. ओ फट गया, गलत खोल दिया है तो। ये हमारे को मोटी मोटी पुस्तकें मिल जाएंगी। ये यूपीएससी में आपको पढ़ के जानी है वन प्लस जेड टू के बारे में। कान में लगाने वाली बबलियां, एक type A to type C cable और एक रेड केबल क्लब का कार्ड। इससे मिलेगी आपको रेड केबल क्लब में एंट्री। तो भाई ये आ जाते हैं हमारे neckband. यहाँ से हमारे को रबर कवरिंग मिल जाती है और फुली फ्लेक्सिबल वाली है। बिल्ड क्वालिटी के मामले में नो इश्यूज। और आगे से हमारे को यहाँ पे प्लास्टिक बिल्ड मिल जाता है। और भाई इनका प्लास्टिक ना सीरियसली काफी बढ़िया क्वालिटी का है। एंड प्लस माइनस के बटन, ऑन ऑफ का बटन मिल जाएगा। यहाँ पे type C port for charging. और यहाँ पे दूसरी साइड कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ one plus की ब्रांडिंग मिलती है। और जो इनकी मिडल वायर है वो है तो रबर की, बट रबर के साथ अगर आप नोटिस करोगे हल्का सा टेक्सचर टाइप बना हुआ है इसके ऊपर, जो काफी बढ़िया सी फील देता है, मतलब अच्छी है बिल्ड क्वालिटी। और यहाँ पे हमारे को जो ईयरबड्स मिलते हैं वो प्लास्टिक बिल्ड में एंड ये मैग्नेटिक वाले हैं। और ये जो मैग्नेटिक वाला फीचर है इससे क्या है कि जैसे आप मैग्नेट को क्लोज करोगे आपका neckband टर्न ऑफ हो जाएगा, और जैसे आप इसका मैग्नेट हटाते हो तो लास्ट टाइम जिस भी डिवाइस से कनेक्टेड होगा उससे कनेक्ट हो जाएगा। और एक चीज मैं आपको बताऊं, मेरे चैनल का जो पहला neckband था वो OnePlus Bullets Wireless Z जो पहले आया था, ये Z2 मैंने कहा करना बनता है। अब वो भी शायद वन ट्रिपल नाइन में लॉन्च हुआ था, ये भी वन ट्रिपल नाइन में ही है। तो अगर बिल्ड क्वालिटी को कंक्लूड करूं तो ज्यादा कुछ ऐसा फर्क नहीं है, सेम सी है। बाकी सारा डिफरेंस आएगा देखो वॉइस क्वालिटी में। वॉइस क्वालिटी बाद में जाएंगे, पहले आपको की फीचर्स बताता हूँ। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 हमारे को इसके अंदर मिल जाता है। IP55 है तो पानी वानी के छींटे लग जाते हैं जिम में मचाते हो आप अगर, वही हर बार बोलता हूँ यार, और बी रोल तो जरूरी है जो तुम्हारे सामने चल रहा है। और बात आती है कोडेक सपोर्ट की, तो एसबीसी और एएसी दोनों सपोर्ट आपको इसके अंदर मिल जाएंगे। और बात आती है बैटरी और चार्जिंग की, तो फास्ट चार्ज आपको इसके अंदर मिलेगा। टेन मिनट चार्ज में आप इसके अंदर ट्वेंटी आवर्स का प्ले टाइम ले सकते हो। भाई ये बहुत सही चीज है। एंड इसके अंदर टू हंड्रेड एम एच की बैटरी है और जो टोटल बैकअप है इसका 30 आवर्स का आपको प्ले टाइम मिलेगा। मैं कह रहा ब्रांड के आप नंबरों पर ना यकीन करो, दो तीन चार घंटे और कम कर लो तब भी ट्वेंटी फाइव आवर्स, क्या दिक्कत है? एक neckband से आप और कितनी उम्मीद करोगे, कितनी करोगे? <laughs> कमेंट करके बताओ। और neckband जो है ना आपके गले में ज्यादा टाइम तक लटके रहते हैं, क्योंकि काफी रेलेवेंट होते हैं ना। टी डब्ल्यू एस ईयरबड्स में आप कॉलिंग वॉलिंग में उतना मजा नहीं आता जो बजट रेंज में आता है, बट neckband में मजा आ जाता है। तो कंफर्ट कैसा है? अच्छा है सर, नहीं लग रहा भारी। एंड जो ईयरबड्स का कंफर्ट है नाइस। और neckband इतना हैवी भी नहीं है। वेट करके देखें, इस neckband का जो वेट है हमारा वो 27 टू 28 ग्राम्स है सिर्फ। तो यहाँ पे वेट भी कुछ ऐसा ज्यादा नहीं मिलता। अब neckband में और कुछ नहीं है बताने के लिए, क्योंकि ये गेम मोड के साथ नहीं आते, क्योंकि गेम मोड होता है फिर एक्स्ट्रा एक चीज ऐड हो जाती है ना, लेटेंसी वेटेंसी वाली। इसके अंदर ऐसा कोई आपको लेटेंसी नहीं मिलती एक्स्ट्रा, तो ये म्यूजिक के लिए स्पेसिफिकली। और इसका जो ड्राइवर साइज है वो 12.4 mm है। और one plus का कहना है उनके जो neckband के लाइनअप में अभी तक का सबसे बड़ा ड्राइवर है। अब सबसे बड़ा है तो कितनी बढ़िया आवाज देगा। म्यूजिक एंड मल्टीमीडिया सुन के बताते हैं आपको।
अगर आप बेस लवर हो तो ये neckband आप मतलब कंक्लूजन तक मत जाना, इसी पार्ट में आपको कहूंगा आप इसको बाय कर सकते हो। बहुत ही तगड़ा बेस है इसके अंदर, बट बेस के साथ ना जैसे ज्यादा बेस है तो उसके साथ साथ जो आपके मिड्स है ना वो कहीं कहीं थोड़े से ओवरकम हो जाते हैं। ट्रेबल अच्छा है, ट्रेबल एकदम क्रिस्प है। तो जहां पे आपका म्यूजिक कुछ इस टाइप का होगा ना जहां पे वोकल्स हल्के होते हैं और बीट्स ज्यादा होती है, तो वहां पे आपको लगेगा कि हाँ बेस बहुत ज्यादा हैवी हो गया। और अगर आप इसको मूवीज वगैरह के लिए यूज करोगे तो मूवीज में जो नॉर्मल सीन्स हो गए उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ट्रेबल अच्छा है, आपको डायलॉग अच्छे सुनाई दे जाएगा। बट कुछ सीन्स ऐसे होते हैं ना जहां पे आपको बहुत तेज म्यूजिक चल रहा होता है या बहुत तेज जैसे एक्शन सीन चल रहा होता है और उसमें बीच बीच में डायलॉग्स भी होते हैं, तो वहां पे भी आपको ये प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो कुछ ऐसी साउंड क्वालिटी है इसकी। एंड डेफिनेटली मेरे को तो बेस पसंद है <laughs> और बेबी को full bass, I am your baby. और आप neckband ज़्यादातर कॉलिंग के लिए यूज़ करोगे क्योंकि सबसे ज़्यादा बेटर रहता है। आप अगर बाइक वाइक पे ट्रैवल करते हो तो neckband वही लोग परचेज करते हैं।
आप जो आवाज सुन रहे हो वो इसके neckband से रिकॉर्ड हो रही है, आई मीन इस neckband के माइक से रिकॉर्ड हो रही है। जानबूझ के गलती करो, स्टेटमेंट लंबा करो ताकि माइक टेस्ट में कुछ तो जाए। कैसे लगी माइक की क्वालिटी वो आप मेरे को कमेंट्स बताओगे।
भाई माइक की क्वालिटी तो बढ़िया है, मैं अभी सुन के देख रहा था। नॉइज कैंसिलेशन भी अच्छा कर रहा है क्योंकि यहाँ पे एसी चल रहा है ना, एक फैन भी चल रहा है कोने में, तो उसकी नॉइज को काफी हद तक इसने कैंसिल आउट कर दिया। अगर आपको ढंग से सुननी है तो हेडफोन्स लगा के आप वीडियो देखो तो आपको पता लगेगा कि कैसा माइक है। एंड बात करते हैं कंक्लूजन की, दो हजार रुपए में कोई दिक्कत नहीं है। ब्लूटूथ वर्जन 5.1 या 5.2 होना चाहिए था 2000 के प्राइस ब्रैकेट में। बाकी बेस हैवी है भाई, बेस अगर पसंद है तो ले सकते हो। तो अगर आप ज्यादा क्लासिकल सुनने वाले हो या फिर आप एक्शन मूवीज देखने वाले हो तो ये लॉन्ग टर्म में थोड़ी दिक्कत देंगे आपको। बाकी अगर full music and full bass तो ये ले सकते हो। बाकी बिल्ड क्वालिटी में कोई इशू है नहीं। यही था इनका रिव्यू। 2000 की neckband है, लेना हो तो लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो, कैसा लगा neckband बताओ हमारे को कमेंट सेक्शन में, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।